नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? एक बहुत बड़ी सूचना आप सभी के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस और बहुत जरूरी बातें भी आपसे करनी है। UPSSSC लगातार अपनी गतिविधियों में बहुत तेजी लेके आ रहा है और हर वैकेंसीज को बहुत टाइमली करा रहा है। अभी देखा जाए तो इन्होंने वन जो दरोगा के एग्जाम लिए थे मेंस का, उसका भी रिजल्ट आउट हो गया है। दूसरी बात, इन्होंने नोटिस दे दी है कि जो इन्होंने बीपीओ का मुख्य परीक्षा हो रहा था उसके लिए शॉर्ट लिस्टिंग जारी कर दिए हैं। और शॉर्ट लिस्टिंग में चौंकाने वाली बात यह है कि लगभग 45 गुना बच्चों को बुलाया गया है। हालांकि इनके नोटिस में आप देखोगे तो वो 15 गुना ही बोलते हैं, बट अगर उनकी रियल वैल्यू निकालोगे तो लगभग 45 गुना बुलाया गया है। क्यों ऐसा होता है वो भी मैं आपको समझाता हूं। और इस तर्ज पे अगर 45 गुना जूनियर असिस्टेंट में बुला लिया गया तो अभी तक सबसे बड़ी वैकेंसी UPSSSC की देखा जाए जूनियर असिस्टेंट के पदों पे 5500 पद हो, हो चुके हैं। और 5500 पद पे अगर 45 गुना बुलाया जाएगा तो मतलब कि 2 से 2.5 लाख बच्चे, और 2 से 2.5 लाख बच्चे मतलब कि आप समझ सकते हो कि कितना CUTOFF नीचे जाएगा। तो उस अकॉर्डिंग फिर आ, सब कुछ पूरी कहानी बदल जाएगी। इसको अच्छा समझते हैं कि ऐसा होगा या नहीं होगा। और आपका वन दरोगा का रिजल्ट आ गया। एक एक नोटिस मैं आपको बताता हूँ। UPSSSC की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो आपको सारी ही नोटिस देखने को मिलेंगे। 27 तारीख को पहली नोटिस आपको मिलेगी, कार्यदायी संस्थाओं को एम्पैनल किए जाने हेतु ई निविदा सूचना। अभी तक आपने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड ही जो ई निविदा की प्रक्रिया होती है वो अपने वेबसाइट पे सार्वजनिक करती है। उनकी देखा दुखी UPSSSC भी क्या करने लगे, अपनी जो सारी डिटेल्स हैं वो क्या करने लगे हैं, वो वेबसाइट पे निविदाएं की चीजें अपडेट करने लगे हैं। तो ये आपके लिए इतनी जरूरी नहीं है, ये बस समझिए कि कुछ प्रक्रिया चल रही है, ये इसलिए जताने के लिए होता है कि यहाँ पे आयोग कोई काम कर रहा है। दूसरी बात है, 27/9/2023 के दो दो नोटिफिकेशन और आए हैं। एक है विज्ञापन संख्या 1 परीक्षा 2023 ग्राम पंचायत अधिकारी मुख्य परीक्षा वीपीओ की जो मुख्य परीक्षा है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी 2022 के तर्ज पे मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों के संबंध में सूचना। और दूसरा है कि वन दरोगा मुख्य परीक्षा अंतर्गत शारीरिक मानक परीक्षण हेतु अर्ह अभ्यर्थियों का परिणाम। इन दोनों में जो छुपी बातें वो मैं समझाता हूं। ये नोटिस तो आपने देख लिया होगा, बाकी चीजें भी जान गए होंगे, बट इसकी बारीकियों को समझते हैं कि ये हकीकत में कह क्या रहा है। अभी अगर हम इसके पहली नोटिस को देखें तो पहली नोटिस में ये क्या कह रहा है, हाँ 27 सितंबर 2023 की है और इसमें देखा जाए तो 1468 पद, अगर आपको ध्यान हो तो ये 1468 पद किसके लिए हैं, ये बीपीओ के टोटल पद हैं, विज्ञापित जो पद हैं 1468 पद हैं और इसके सापेक्ष जो श्रेणीवार हैं वो 15 गुना बच्चे बुलाए गए हैं। लेकिन ये बोलते हैं समान CUTOFF अंक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित करते हुए। जैसे इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि अगर इनका CUTOFF क्या है, CUTOFF एक बार अगर आप देखोगे CUTOFF देखोगे तो जैसे इन्होंने क्या कहा, उनहत्तर दशमलव जीरो पांच, मतलब क्या बोला कि जो CUTOFF गई है वो उनहत्तर दशमलव जीरो पांच गई है। अब उनहत्तर दशमलव जीरो पांच नंबर पाने वाला केवल एक अभ्यर्थी नहीं होगा, ऐसे हजारों छात्र होंगे जो उन्यासी दशमलव जीरो पांच है। क्योंकि जब आप अपना पीटी का स्कोर कार्ड देखते हो तो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स पांच या छह डिजिट तक होती है, बट ये केवल दो डिजिट तक क्या करते हैं, चुनते हैं। तो उसके पीछे कोई दो हो, कोई तीन हो, कोई चार हो, उन सबको क्या कर लिया जाता है, सबको बुला लिया जाता है। और इस प्रकार से अगर देखा जाए तो इसके बाद अगर तीन डिजिट आती है तो नौ संख्याएं, दस संख्याएं यहां हो सकती हैं, दस संख्याएं यहां हो सकती हैं, दस संख्याएं यहां हो सकती हैं। अगर कॉम्बिनेशन और परमुटेशन लगा लोगे तो भी बहुत ज्यादा संख्या हो जाएंगे, लगभग एक एक हजार एक्स्ट्रा एक एक बच्चे हो जाएंगे। इस बात को समझिएगा। ऐसे ही हो सकता है कि कोई और भी अंक हो, उस पर भी बहुत सारे बच्चे हों। तो ये जो जितने भी उससे ऊपर जितने नंबर पाए हैं वो तो पाए ही हैं। उनहत्तर दशमलव जीरो पांच पे जितने अतिरिक्त बच्चे होंगे उन सबको क्या कर लिया जाता है, सम्मिलित कर लिया जाता है। तो इसमें वीपीओ में क्योंकि ऐसे बच्चे बहुत थे, जिस कारण से इनका जो पंद्रह गुना का फॉर्मूला था वो कहां पे पहुंच गया है, लगभग पैंतालीस गुना पहुंच गया है, चौदह सौ अड़सठ और यहाँ पे छाछठ हजार छह सौ इक्यानवे। मतलब आप बोल सकते हो कि अगर ये पंद्रह गुना होता तो ये कितना होता, लगभग बीस इक्कीस हजार होता। उस पंद्रह का भी तीन गुना है, तब ये छाछठ हजार हुआ है और इसका मतलब ये पैंतालीस। अब क्या यही फॉर्मूला सब में चलेगा? नहीं। फॉर्मूला जो चलता है वो किस पे चलता है? फॉर्मूला चलता है ये पंद्रह गुना पे। सारी वैकेंसीज में क्या होंगे, पंद्रह गुना बुलाए जाएंगे। तो ऐसे अगर आप देखोगे किसमें, अगर आप यहां पे देखने का प्रयास करोगे जो पद हैं, जो जूनियर असिस्टेंट के पद हैं वो क्या हो गए हैं, वो बढ़ गए हैं। उसकी भी नोटिस अभी हाल ही में आई थी। कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ लिपिक एवं सहायक स्तर मुख्य परीक्षा के अंतर्गत अतिरिक्त पदों का श्रेणीवार जो इन्होंने समायोजित किए हैं, जो अलग अलग पद, उनको एक बार हम लोग देख लेते हैं टोटल कितने पद हैं। तो पहले तैंतीस सौ पद कुछ समथिंग था, सैंतीस सौ टोटल मिला के जो पद की संख्या थी वो सैंतीस सौ, हाँ सैंतीस सौ अड़सठ थी और बाद में वो सब मिलके तिरसठ टोटल अड़तीस सौ इकतीस पद थी। अब ये जो टोटल पद हो गया है वो पचपन सौ बारह हो गया है। ये अगर हम किसकी बात करते हैं, हम बात करते हैं कनिष्ठ सहायक की। तो अगर इसका पंद्रह गुना बुलाया जाएगा तो इस हिसाब से तो पंद्रह गुना, तो यहाँ पे ये पैंतालीस, पैंतालीस गुना के बराबर हो रहा है। पचपन सौ बारह को अगर हम केवल पचपन सौ ले लें, ठीक है, तो पचपन हजार एक हो गया और साढ़े बाईस हजार एक हो गया, मतलब कि आप बोल सकते हो साढ़े सतहत्तर हजार बच्चे तो केवल पंद्रह गुना पे। और अगर ये पैंतालीस गुना हो गया, अगर ये पैंतालीस गुना हो गया जैसे कि वीपीओ की परीक्षा में हुआ है, क्योंकि जितनी ज्यादा वैकेंसी उतने ज्यादा बच्चे, और जितने ज्यादा बच्चे उस नॉर्मलाइज अंक पे उतने ही गुना ज्यादा बच्चे, तो ये चांस है कि पैंतालीस के पास जा सकता है। अगर ये पैंतालीस के पास चला गया तो इसका मतलब कि लगभग दो से सवा दो लाख बच्चे क्या होंगे, इसमें बुलाए जाएंगे। अब मैं आपको ये इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि आप एक चीज देखोगे कि जब आप वीपीओ में शॉर्टलिस्टिंग देखोगे, वीपीओ में शॉर्टलिस्टिंग देखोगे तो बीपीओ की शॉर्टलिस्टिंग बच्चों गई है आपकी उनहत्तर नंबर 69, ये पीईटी के स्कोर कार्ड पे कितना नंबर गया है, 69 नंबर गया है। कितने पे? ये जब आपका छाछठ हजार पे। तो अगर इसके लगभग 3 से 4 गुना ज्यादा बच्चे बुलाए जाएंगे तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो कनिष्ठ सहायक हैं उसके CUTOFF बहुत नीचे आएंगे। अगर ये 60 या 55 से 60, मैं क्या बोल रहा हूं, अगर ये 55 से 60 पीईटी स्कोर कार्ड पे हो जाए तो कोई ताज्जुब वाली बात नहीं है। इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूं कि 3 तारीख लास्ट डेट है कनिष्ठ सहायक की, सभी लोग फॉर्म भर दीजिए। और जिनके भी 55 नंबर से ऊपर हैं, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, बाकी कैटेगरी वालों को तो रिलैक्सेशन होता ही है, तो वो लोग अपनी तैयारी कनिष्ठ सहायक के लिए कर दे। शायद ऐसा मौका पीईटी के बदौलत तो दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि पीईटी आपके अवसर को कम करती है, बढ़ाती नहीं है। और पीईटी के चलते भी अगर 55 नंबर 60 नंबर वाला बच्चा एग्जाम में बैठने को मिलता है उसे, तो नो डाउट कि ये बहुत बड़ा अवसर है। इसलिए आप लोग अभी से ही अपनी तैयारी में जुड़ जाइए। तीसरा जो आपका नोटिस आया था उसके बारे में मैं आपकी चर्चा कर दे रहा हूं। वो जो तीसरा नोटिस था बच्चों वो किसका था? वो आपका वन दरोगा, वन दरोगा के रिजल्ट का था। इसमें वन दरोगा का आपने देखा, सॉरी कहां गया ये वन, अगर हम वन दरोगा के एग्जाम की बात करें तो इस बार से UPSSSC क्या कर रहा है, सारे ही एग्जाम के सिलेबस को बदल दे रहा है। जैसे आपने देखा कि वीपीओ के सिलेबस में पचपन पैंसठ क्वेश्चन जो है वो क्या है, जो खंड एक है वो आपका वीपीओ के अकॉर्डिंग पूछा जा रहा है। बाकी जो 35 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन कंप्यूटर, 20 क्वेश्चन यूपी स्पेशल, ये आपके क्या हो रहे हैं, 35 क्वेश्चन ये अलग पूछे जा रहे हैं और आपके 65 क्वेश्चन अलग पूछे जा रहे हैं। ऐसे ही अगर आप देखोगे तो कनिष्ठ सहायक का पेपर बदल गया, उसमें भी कंप्यूटर और, और यूपी स्पेशल अलग से दे दिया है। बाकी हिंदी, जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग तो है ही है। ठीक ऐसे इन्होंने क्या किया था, वन दरोगा में भी 100 क्वेश्चन जैसे मुख्य सेविका, एएनएम सबका अलग किए थे, वैसे इन्होंने क्या किया, वैसे वन दरोगा का भी सिलेबस अलग कर दिया गया था। और वन दरोगा के सिलेबस के आधार पे ये 701 पद पे था, कितना था, 701 पद पे समथिंग अगर देखा जाए तो 701 पद पे लगभग दो पॉइंट वन पॉइंट टू फाइव समथिंग गुना बुलाए गए हैं। और ये सोलह सौ सत्तानवे बच्चे क्या हो गए हैं, डीवी के लिए, ये डीवी के लिए आहार पाए गए हैं। ऐसे में जो इनका CUTOFF गया है वो जनरल का CUTOFF कितना गया है, इकहत्तर दशमलव पांच जीरो। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि जब आपका सिलेबस स्पेशल हो जाता है, क्या हो जाता है, सिलेबस स्पेशल हो जाता है और नया सिलेबस हो जाता है, 100 क्वेश्चन की परीक्षा थी तो ऐसा नहीं है कि वन दरोगा में बच्चे धुरंधर नहीं बैठे थे, फिर भी मात्र 701 पद था तो भी CUTOFF कहां पे गई है, 71 गई है। मैं ये बातें इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हाल में अभी संपन्न हुई है मुख्य सेविका की परीक्षा, उसमें केवल महिलाएं थी, सीट की संख्या भी बहुत ज्यादा है छब्बीस सौ तिरानवे, फिर भी लोगों का यह कहना था कि आप 90 की तैयारी लेके चलो, आप 85 का टारगेट लेके चलो, वरना पेपर गड़बड़ हो जाएगा। मैं शुरू से कहता था घबराओ मत। जब इस परीक्षा में CUTOFF इकहत्तर आ रहा है, मात्र इतने पद हैं, तो इसका लगभग चार गुना पद है और यहाँ पे महिला पुरुष हर संवर्ग का व्यक्ति था। यहाँ पे mukhya sevika में केवल महिलाएं हैं, तो उस हिसाब से CUTOFF आप सोच सकते हो। मैं फिर से बोलूंगा कि अगर 45 नंबर पे भी अगर कोई बच्ची सेलेक्ट हो जाती है mukhya sevika में तो ताज्जुब न मानिएगा, बाकी ईश्वर समझ रहा होगा और आयोग जान रहा होगा कि क्या करना है, सारे आंकड़े आयोग के पास है। बहुत सारे बच्चे mukhya sevika के CUTOFF के लिए मुझसे बोलते रहते हैं। मैं बच्चों अभी CUTOFF नहीं लेके आऊंगा, डीपली एनालिसिस लेके आपके नंबर को पहले मैं गूगल फॉर्म से भरवा के फिर मैं कर पाऊंगा। जल्दबाजी में मैं कोई भी काम नहीं करूंगा। चलिए, उम्मीद है इससे बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको मिली होगी। जो बच्चे वीपीओ की तैयारी करना चाह रहे हैं या फिर जूनियर असिस्टेंट की तैयारी करना चाह रहे हैं या पीटी आपका सबसे पहले लगा है उसकी तैयारी करना चाह रहे हैं, आप pariksha plus ऐप डाउनलोड कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। वहां पे आपको इस तमाम बैचेज चलाए जा रहे हैं, न्यूनतम शुल्क में चला रहे हैं, बहुत बेहतरीन कोर्स चल रहे हैं। हम इस बात को आपको आश्वासन दिलाते हैं कि जो भी कोर्स होगा वो आपके एग्जाम, जो भी प्रश्न बनेंगे वो कोर्स में पढ़ाए गए सिलेबस के अकॉर्डिंग ही और वहीं से प्रश्न आपके <coughs> सॉरी दिखाई देंगे। बाकी इसके अतिरिक्त आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।